इन दिनों बिग बॉस 11 की कंटेस्टेंट बंदगी के लिए ये खबरे आ रहे थी कि बंदगी को टीवी पर इस तरह देखकर उनके पिता की हालत बिगर गई है पर इसके बारे में बंदगी के भाई ने जो बताया वह चौक आने वाला था आपको याद होगा कि मीडिया में एक खबर आई थी जिसके अनुसार बंदगी के बारे में बताई गई थी कि उसके पिता हॉस्पिटलाईज है लेकिन बंदगी के बारे में बताई या बात पूरी तरह से बेबुनिया थी बंदिगी के भाई ने मीडिया से बात करते हुए बताया कि उनका परिवार ऐसी गलत खबरों से परिशान हो गया है इस तरह की खबरें केवल उनके परिवार को बदनाम करने के लिए लिखी जाती है इनका कोई और और चित्य नहीं होता बंदिगी के भाई ने मीडिया को बताया कि हम लोग इस तरह की रिपोर्ट से बहुत आहत हैं मेरे पिता पूरी तरह से स्वास्त आश्पिट हैं उन्हें किसी भी हॉस्पिटल में भर्ती नहीं कराया गया था वो अपने काम में लगतार बिजी है बासु ने मीडिया हॉस को यह बताया कि वो सोशल मीडिया पर आने वाली खबरों पर आख बंद करके भरोसा ना किया करें बंदिगी की एक्स बॉइफ्रेंड डेनिस नाकपल भी सोशल मीडिया पर छपने वाली फेक खबरों से काफी आहत है उन्होंने बताया है कि बंदगी को लेकर आने वाली फिक खबरों से मुझे काफी दुख होता है आपको बता दें कि बंदगी और पुनीश के बीच लगतार बढ़ती नजदीक्यों के चलते डेनिस ने बंदगी से ब्रेक अप कर लिया था बंदगी और पुनीश को सोपर कई बार एक दूसरे के साथ करीब या बढ़ाते देखा गया है यहां तक कि सल्मान खान खुद दोनों को डाट लगा चुके हैं सल्मान खान ने दोनों को हिदायत दी थी कि आप शोपर जो भी कर रहे हैं वो नैशनल टेलिविजन पर प्रशारित होता है जिसे आपके घर वाले भी देखते हैं तो आपको ध्यान रखना चाहिए कि आप क्या काम करने जा रहे हैं For more new updates and gossip stay connected with Bollywood filmy तड़का